Hello student, today we have learn class7 math chapter number 4 exercise 4.3 solution. ये 4.3 का क्या है, थर्ड पार्ट है सॉल्यूशन का। देखिए ये हो गया पार्ट टू। इसे पार्ट, पार्ट टू में हम लोगों ने ना ये सारे क्वेश्चन डिस्कस किए थे। अब पार्ट थ्री में हम क्या करेंगे, पूरे क्वेश्चन को सॉल्व कर लेंगे, एमसीक्यू तक सॉल्व कर लेंगे। ये तो ये थोड़ा लंबा वीडियो होगा, आप ये समझिएगा। देखिए ये अब हम लोग कर रहे हैं पार्ट थ्री। क्या कर रहे हैं अब, पार्ट थ्री, पार्ट थ्री है ये। देखिए इसे कैसे सॉल्व करना है। क्वेश्चन नंबर थ्री है construct three equation starting with x is equal to three. हमें क्या करने हैं, तीन इक्वेशन, कंस्ट्रक्ट थ्री इक्वेशन। हमें तीन इक्वेशन क्या करने हैं, बनाने हैं स्टार्टिंग विथ, और स्टार्ट किससे करना है, x is equal to three से। ठीक है ना, इजी क्वेश्चन है, समझते हैं। देखिए क्वेश्चन है कंस्ट्रक्ट थ्री इक्वेशन ना। देखिए क्वेश्चन लिख दिया मैंने, construct three equation starting with x is equal to three. देखिए कैसे सॉल्व करेंगे। तो सॉल्यूशन है let us start with x is equal to three, क्योंकि उसने बोला है ना कि स्टार्ट किससे करना है, x is equal to three से। तो हम लोगों ने भी वही लिख दिया कि चलिए ठीक है, सॉल्यूशन में लिख देते हैं let us start x is equal to three. जो भी रहेगा ना, यहाँ पर मान लीजिए कि रहता है ना कि construct three equation starting with y is equal to minus seven, तो आप भी क्या लिखेंगे, y is equal to minus seven यहाँ लिख देंगे। ठीक है, जैसा रहेगा वैसा ही करना है। ठीक है ना, देखते हैं, सॉल्व करते हैं। अब देखिए हमें क्या करना है, इसे इक्वेशन बनाना है ना, तो आपका जो मन करे, आपको प्लस करने का मन कर रहा है तो प्लस करिए, माइनस करने का मन कर रहा है तो माइनस करिए, मल्टीप्लाई तो मल्टीप्लाई, डिवाइड डिवाइड, कुछ भी करिए, आपको जो समझ में आ रहा है ना, बस क्या करेंगे, बोथ साइड में करेंगे, दोनों साइड में करेंगे जो कर लेंगे। तो मैंने क्या किया, मैंने ना पहली बार में ना क्या कर दिया, दोनों साइड में ना फाइव का मल्टीप्लाई कर दिया, क्योंकि मुझे क्या करना है, इक्वेशन बनाना है। इक्वेशन बनाने का मतलब है ना कि जैसा अभी तक आप लोगों ने ना, जैसा ये देखिए ये सॉल्व किया है ना, वन सॉल्व किया है, क्वेश्चन वन, क्वेश्चन टू, तो देखिए ये क्या था, इक्वेशन था और हमें सॉल्यूशन बनाना था। अब क्या है, अब सॉल्यूशन है, हमें इक्वेशन बनाना है। ठीक है ना, समझ में आ रहा है। पहले सॉल्यूशन, पहले इक्वेशन था, तो हम लोगों ने क्या किया, सॉल्यूशन बनाया, सॉल्यूशन निकालते थे। अब सॉल्यूशन है तो हमें क्या बनाना है, इक्वेशन बनाना है, वो भी एक इक्वेशन नहीं, हमें तीन इक्वेशन बनाने हैं। बहुत ही ईजी है, आप भी, आप भी समझ आएंगे तो बोलेंगे क्या रहे तो बहुत ईजी था। ठीक है ना। तो देखिए आप लोग याद रखिए, जब भी आप लोग मैथ सॉल्व करते हैं ना, तो कॉपी पेन लेकर के जरूर बैठिए। यदि आप सोचेंगे ना कि ये, ये बस मैं देख करके सीख जाऊंगा, तो ऐसा कभी नहीं होने वाला है। कोई देख करके सीखा नहीं है मैथ, ठीक है ना। जब तक आप प्रैक्टिस नहीं करेंगे ना कॉपी पेन से। तो देखिए यहाँ क्या कर रहा हूँ मैं, मल्टीप्लाई कर रहा हूँ, और बहुत ही ईजी है ये। देखिए मल्टीप्लाई कर रहा हूँ ना, multiply both side by five. अब आप क्या यहाँ फाइव ही लेना कंपलसरी है क्या, नहीं, आप सिक्स ले लीजिए, सेवन ले लीजिए, माइनस वन, माइनस टू, कुछ भी ले सकते हैं। इजी के लिए हम लोग क्या लेते हैं, प्लस वैल्यू लेते हैं ना, कि प्लस वैल्यू से मल्टीप्लाई करना, डिवाइड करना क्या रहता है, बहुत ही ईजी रहता है, इसीलिए तो मैंने लिख दिया multiply both side by five. आप यहाँ पर add, add, add nine, nine to both side add up कर सकते हैं नाइन बोथ साइड में, या सब subtract six to both side कुछ भी लिख सकते हैं आपको जो मन करे। तो मैंने क्या किया, मल्टीप्लाई लिख दिया, ठीक है ना? Multiply both side by five तो देखिए क्वेश्चन क्या था? एक्स इक्वल टू थ्री तो मैंने एक्स इक्वल टू थ्री लिखा पहले। एक्स इक्वल थ्री था ना? एक्स इक्वल टू थ्री है, देखिए। अब मैं क्या किया? फाइव से मल्टीप्लाई करना बोथ साइड में। देखिए फाइव से बोथ साइड में मल्टीप्लाई कर दिया, ठीक है? Then x multiply five gives five x and x multiply three give fifteen okay ये हमारा हो गया फ़र्स्ट इक्वेशन ठीक है? बस हो गया ये। पहला इक्वेशन बन गया। अब नेक्स्ट इक्वेशन कैसे बनाएँगे इसी में? देखिए तो अभी ये था ना तो मैंने क्या क्या कर दिया? Add four to both side मैंने क्या कर दिया? फोर को ना ऐड कर दिया बोथ साइड में। देखिए, पहले ये था, देखिए five x is equal to fourteen था ना सॉरी फाइव एक्स फिफ्टीन था ना, ठीक है? मैंने क्या किया? बोथ साइड में क्या ऐड कर दिया? फोर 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 ठीक है ना? तो देखिए, अब क्या हो गया ये? फाइव एक्स प्लस फोर इस साइड हो गया। अब क्या हो गया? Five x plus four is equal to nineteen ये बन गया हमारा सेकेंड इक्वेशन ठीक है? Then अब क्या करना है? आप आप ना अभी भी इसमें सेवन ऐड कर सकते हैं या डिवाइड कर सकते हैं मल्टीप्लाई कर सकते हैं, कुछ भी कर सकते हैं आप। तो आपको जो सही लगे वो करिए, आप सब्ट्रैक्ट करिए, जो मुझे सही लगा ऐड करने का तो मैंने ऐड कर दिया फिर से। देखिए add seven to both side लिख दिया। देखिए क्वेश्चन ये था ना, ऐसे क्वेश्चन है, ठीक है। मैं क्या मैंने क्या किया, सेवन को ऐड कर दिया तो सेवन सेवन ठीक है। ऐड कर दोगे तो five x is equal to eleven और nineteen plus seven is equal to twenty six ये हमारा हो गया थर्ड इक्वेशन। तो तीन इक्वेशन बोला था कंस्ट्रक्ट करने के लिए, हमने तीन इक्वेशन क्या कर दिया, कंस्ट्रक्ट कर दिया। तो इक्वेशन इसे एज्यूम कर लिया इक्वेशन वन, इसे इक्वेशन टू और इसे इक्वेशन थ्री। तो हम बोल सकते हैं equation one, two and three are the required three equation starting with x is equal to three. Next है construct three equation starting with x is equal to minus four, ठीक है ना। तो इसे कैसे सॉल्व करेंगे, इसे भी सेम उसी मेथड से सॉल्व करेंगे जैसे इक्वेशन मतलब क्वेश्चन नंबर थ्री को सॉल्व किया गया है। फिर भी मैं क्या कर रहा हूँ, आप लोग के लिए बना रहा हूँ, ठीक है ना, एक बार, ताकि आप लोग को और अच्छे से समझ में आ जाए कि कैसे बनाना है, ठीक है ना। देखिए जब भी आप मैथ सॉल्व कर रहे होंगे ना तो को करना क्या है, कॉपी पेन लेकर के बैठना है ना, नहीं तो ना ये कहानी की तरह आप लोग को लगेगा और आप कहानी सुनेंगे और एक दिन बाद भूल जाएँगे इसे। एक दिन बाद क्या, आप एक दो घंटे बाद इसे भूल जाएँगे, ठीक है ना। देखिए construct three equation starting with x is equal to minus four, ठीक है। Then let us start with x is equal to minus four, जैसा उसमें क्या था ना वैसे ही multiply both side by seven. तो आप यहाँ पर किसी से भी मल्टीप्लाई कर सकते हैं, मल्टीप्लाई करिए, प्लस करिए, ऐड करिए, सब्ट्रैक्ट करिए, कुछ भी कर सकते हैं। तो मैंने क्या किया, सेवन से मल्टीप्लाई कर दिया। आप यहाँ पर नाइन रख सकते हैं, माइनस टू प्लस फाइव। तो देखिए क्या था ये, x is equal to minus four था, है ना, x equal to minus four, seven से मल्टीप्लाई कर दिया, seven seven, okay. Then seven multiply x give seven x and seven multiply minus four gives twenty eight, ठीक है। इक्वेशन वन बोल दिया गया है।
Then फिर मैं क्या कर रहा हूँ, अब सब्ट्रैक्ट कर रहा हूँ इस बार, तो subtract six to both side. देखिए क्वेश्चन ये था minus seven is equal to minus twenty eight, तो मैंने क्या कर दिया, यहाँ पर सिक्स सब्ट्रैक्ट कर दिया और यहाँ पर भी सिक्स सब्ट्रैक्ट कर दिया, ठीक है। तो क्या आ गया, seven x minus six, seven x minus six, then minus twenty eight minus six gives minus thirty four, equation two हो गया। Then क्या किया, add five to both side. अब कुछ बच्चे क्या करेंगे ना, add six to both side लिख देंगे, ठीक है ना, सही कर रहे हैं, लेकिन क्या हो जाएगा जब करेंगे ना add six to both side, तो क्या होगा ना, जो बनाएँगे ना तो सेम टू सेम वो ऐसा ही आ जाएगा, ठीक है। तो हमें तो डिफरेंट डिफरेंट इक्वेशन फॉर्म करने हैं ना, कंस्ट्रक्ट करने हैं, तो, तो देखो दोनों सेम आ जाएगा जब सिक्स ऐड करोगे तब। तो इसलिए जब सब्ट्रैक्ट सिक्स किए हो ना तो सब्ट्रैक्ट सिक्स तो ऐड सिक्स मत करना। वैसे ही जब मल्टीप्लाई विथ सेवन किए हो ना तो डिवाइड विथ सेवन मत करना, कुछ और डिवाइड विथ नाइन कर सकते हो, टेन कर सकते हो, कुछ भी कर सकते हो, बस सेवन मत करना। और वैसे ही सब्ट्रैक्ट सिक्स किए हो तो ऐड कुछ भी कर सकते हो, बस सिक्स मत करना, फाइव कर सकते हो, नाइन कर सकते हो, एट कर सकते हो, ट्वेंटी कर सकते हो, कुछ भी कर सकते हो। तो मैंने क्या किया, add five to both equation both side. देखिए ये था seven x minus six is equal to thirty six, sorry minus thirty four, दोनों साइड क्या क्या कर दिया मैंने, फाइव ऐड कर दिया, यहाँ भी और यहाँ भी। तो seven x minus six plus five क्या होगा, minus one, minus six plus five minus one, and minus thirty four plus five कितना हो जाएगा, minus twenty nine. Okay, then equation इसे वन बोल दीजिए, इसे टू बोल दीजिए और इसे थ्री बोल दीजिए। देखिए equation one, two and three are the required three equation starting with x is equal to minus four. क्या होंगे, equation one, equation two and equation three क्या है, हमारे रिक्वायर्ड इक्वेशन है जो कि स्टार्ट किससे हो रहा है, x is equal to minus four से, ठीक है। अब इस इक्वेशन को, इस इक्वेशन को और इस इक्वेशन को सॉल्व करिए, आपका आंसर क्या आएगा, x is equal to minus four ही आएगा। यदि इसके अलावा कुछ और आ रहा है it means आपने गलत बनाया है। क्यों यही आएगा और कुछ अलग नंबर नहीं आ सकता, क्योंकि जो ये तीनों इक्वेशन बने हैं ना वो किससे बने हैं, इसी से बने हैं, ठीक है ना, समझ में आ गया। Then next देखते हैं, solve the following equation. Question number five है, इस इक्वेशन क्या करना है, सॉल्व करना है। देखिए ए है दिया हुआ बी सी डी ई, तो हम लोग पहले क्या कहते हैं, सबसे पहले क्या करते हैं, ए को सॉल्व करते हैं। ए है six x plus fifteen is equal to seven x plus three. देखिए ए है six x plus fifteen is equal to seven x plus three. तो पहला स्टेप क्या है, सॉल्यूशन जो क्वेश्चन दिया है उसका it is right कर लीजिए, ठीक है। Then प्लस फिफ्टीन है ना इस साइड में, तो आप क्या करिए, आप ना वेरिएबल, इसे बोलते हैं वेरिएबल वाला टर्म। क्या है? वेरिएबल टर्म है। ये क्या है? वेरिएबल टर्म है। वेरिएबल टर्म मतलब होता है ना कि जहां पर भी ना X Y Z A B C P Q R S T कुछ भी ऐड रहेगा ना, उसको बोलते हैं वेरिएबल टर्म। ये क्या है? वेरिएबल टर्म है। ये भी क्या है? वेरिएबल टर्म है। तो वेरिएबल टर्म को एक तरफ शिफ्ट कर लीजिए और नॉन वेरिएबल टर्म को एक तरफ शिफ्ट कर लीजिए। तो मैंने क्या किया, प्लस फिफ्टीन को ना ट्रांसपोज किया है आर एच एस में एंड सेवन एक्स को ना ट्रांसपोज किया है एल एच एस में, ठीक है ना। क्यों क्या बताया जाएगा अभी। देखो transposing fifteen to R H S, fifteen कहाँ ट्रांसपोज कर दिया गया है? आर एच एस में, and seven x to L H S, और सेवन एक्स को एल एच एस में ट्रांसफर कर दिया गया है। We get, और हमें इससे क्या मिलेगा, देखिए एल एच एस में किसे कुछ नहीं किया गया, सिक्स एक्स को एज it is right कर दीजिए, ठीक है। एल एच एस में किसे लेकर के आया गया है, सेवन एक्स को। देखिए प्लस सेवन एक्स है, इस साइड आएगा तो माइनस सेवन एक्स, ठीक है। Then equal to sign है, equal to sign. Then R H S में किसे कुछ नहीं किया गया है, थ्री को, थ्री को एज it is लिख दीजिए। एल एच एस में, एल एच एस से आर एच एस में किसे लाया गया है, फिफ्टीन को, प्लस फिफ्टीन को, तो इस साइड आएगा तो माइनस फिफ्टीन, ठीक है। Then अब सॉल्व करेंगे ना, six x minus seven x क्या हो जाएगा, minus x, and three minus fifteen gives minus twelve, okay. Then देखिए हमें तो चाहिए केवल एक्स का वैल्यू, क्योंकि सॉल्यूशन में सॉल्यूशन जब करते हैं तो हम लोग क्या मिलता है, हम लोग को केवल वेरिएबल का वैल्यू चाहिए एक्स का। तो एक्स का वैल्यू, तो यहाँ पर एक्स का वैल्यू आया है क्या, ये नहीं, ये माइनस एक्स का वैल्यू आया है इतना माइनस ट्वेल्व। तो हम क्या करेंगे, यहाँ से माइनस हटाएंगे। तो देखिए माइनस एक्स का मतलब होता है ना माइनस वन इंटू एक्स, ठीक है ना। देखिए वन का कोई वैल्यू नहीं है, माइनस वन इंटू एक्स करेंगे तो माइनस एक्स ही होगा। मैंने पिछले क्लास में बताया है आप लोगों को कि माइनस वन इंटू एक्स करेंगे तो माइनस एक्स कैसे होता है, ठीक है ना। Then dividing both side by minus one, both side क्या करेंगे, माइनस वन डिवाइड करेंगे, we get, क्योंकि यहाँ पर माइनस वन मल्टीप्लाई में है ना, इसीलिए। तो क्वेश्चन ये था, सॉरी ये ये था ना, minus x is equal to minus twelve, तो एज is right कर दिया गया है यहाँ पर, और माइनस वन से डिवाइड किया गया इस साइड और इस साइड भी। देखिए माइनस से माइनस कट गया, माइनस से माइनस कट गया, x divided by one x and twelve divided by one gives twelve, तो एक्स is equal to क्या आ गया, ट्वेल्व आ गया। So it is the required solution, it is the, it is the required solution, okay. लेकिन अब हम लोग क्या करेंगे, चेक करेंगे अपने सॉल्यूशन को कि हमने जो बनाया है ना वो सही बनाया है या नहीं बनाया है। तो देखिए चेक कैसे करते हैं, चेक करना भी बहुत इजी है। चेक करने के लिए ना पहले भी मैंने बता चुका है चेक कैसे करते हैं, लेकिन अभी भी सीख लीजिए चेक कैसे करते हैं, फिर से बता रहा हूँ। चेक करने के लिए ना देखिए क्वेश्चन क्या है, a is equal to six x plus fifteen is equal to seven x plus three है ना। देखिए इसे बोलते हैं जो इक्वल टू के लेफ़्ट हैंड साइड में रहता है ना, लेफ़्ट साइड में जो रहता है उसे बोलते हैं एल एच एस, और जो इक्वल टू के राइट साइड में रहता है उसे बोलते हैं आर एच एस, ठीक है। तो एल एच एस क्या है, सिक्स एक्स प्लस फिफ्टीन है, okay. Then R H S क्या है, सेवन एक्स प्लस थ्री है, ओके, ठीक है। अब देखते हैं एक्स का क्या वैल्यू आया था, एक्स का वैल्यू आया था हमारा ट्वेल्व, तो ट्वेल्व क्या करते हैं, पुट करते हैं यहाँ पर सिक्स इंटू ट्वेल्व, क्योंकि इन दोनों के बीच में साइन क्या है, मल्टीप्लाई का है, तो six multiply twelve plus fifteen था, plus fifteen as it is, okay. Six और ट्वेल्व को मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आ जाएगा, सेवेंटी टू प्लस था तो प्लस फिफ्टीन है तो fifteen, then seventy two plus fifteen gives eighty seven, ठीक है। Then R H S seven x plus three है, तो seven multiply twelve plus three, क्योंकि सेवन और एक्स क्या चीज में है, मल्टीप्लाई में है, ठीक है ना। Then seven multiply twelve gives eighty four, और प्लस है तो प्लस और थ्री है तो three, eighty four plus three gives eighty seven. तो देखिए एटी सेवन दोनों सेम सेम आ गया ना, it means L H S equal to R H S, hence the solution is correct. हमारा सॉल्यूशन क्या है, करेक्ट है, ठीक है। Then अब नेक्स्ट है बी, सी, डी और एफ, सभी क्या है, ए जैसे हैं। देखिए बी भी देखिए ए कैसे दिख रहा है कि नहीं, बस यहाँ पर प्लस है तो यहाँ पर माइनस है। देखिए सी भी वैसे ही है, डी भी वैसे ही है और एफ भी वैसे ही है। थोड़ा सा ई कुछ थोड़ा सा अलग दिख रहा है ना, तो ई को सॉल्व करते हैं, ई कैसे बनेगा, तो देखिए समझने की कोशिश करिएगा इसको। ई है three x minus four is equal to two, two x minus eight है। तो जैसे पहले सॉल्व करते हैं ना वैसे इसे भी सॉल्व करेंगे। पहले थ्री सॉल्यूशन को पहले ऐसे लिख लीजिए जो दिया हुआ है क्वेश्चन में। दे, देखिए थ्री का मल्टीप्लाई करेंगे एक्स से तो हो जाएगा three multiply x, then plus three का मल्टीप्लाई करेंगे किससे, माइनस फोर से, ठीक है ना। प्लस थ्री क्यों बोल रहा हूँ, यहाँ पर क्या है, प्लस थ्री है ना, दिख नहीं रहा है लेकिन यहाँ पर क्या है, प्लस थ्री ही रहता है वो, ठीक है ना। Equal to sign, equal to sign, then two का मल्टीप्लाई करेंगे टू एक्स से, two multiply two x, then two का मल्टीप्लाई करेंगे माइनस एट से, okay. Then three multiply x gives three x and plus three multiply with minus four, तो क्या होगा देखिए नंबर नंबर को मल्टीप्लाई करिए, थ्री फोर ज़ा twelve and plus minus minus equal to है तो equal to two multiply two x, तो देखिए पहले नंबर नंबर को मल्टीप्लाई कर लीजिए, टू टू ज़ा फोर और एक्स है तो एक्स, ठीक है ना। अब प्लस टू माइनस एट, देखिए तो टू मल्टीप्लाई एट सिक्सटीन, अब प्लस माइनस माइनस, ओके, समझ में आ गया। अब देखिए अब आपको ना ये जो दिख रहा है ना ये ए जैसा है, देखिए ए कुछ ऐसा ही था ना, ठीक है, ए अब ऐसा ही है, जैसा कि यहाँ पर हम लोग को ये शो हो रहा है, ठीक है ना। बस यहाँ पर क्या था, प्लस फिफ्टीन था और यहाँ क्या है, माइनस ट्वेल्व। यहाँ पर क्या था, प्लस थ्री था, यहाँ क्या है, माइनस सिक्सटीन है। तो सेम वैसे ही सॉल्व करेंगे, लेकिन फिर भी बता दे रहा हूँ मैं। देखिए अब क्या करना है, मैंने जैसे बताया था ना कि वेरिएबल वाले को एक तरफ रखना है और नॉन वेरिएबल वाले को एक तरफ। देखिए तो यहाँ पर क्या है, थ्री एक्स है, तो मैं क्या करूंगा, फोर एक्स को ना इस साइड ना ट्रांसफर करूंगा, फोर एक्स क्या करूंगा, इस साइड में ट्रांसफर करूंगा। तो देखिए four x R H S में है तो ये आ जाएगा एल एच एस में और साइन चेंज होकर के आएगा, और माइनस ट्वेल्व क्या है, एल एच एस में है, ये जाएगा आर एच एस में तो साइन चेंज होकर के जाएगा। तो यही लिखा है मैंने, transposing minus twelve, minus twelve क्या कर रहा हूँ, ट्रांसपोज कर रहा हूँ from L H S to R H S and transposing four x from R H S to L H S. Okay, we get, यहाँ पर लिखा हुआ है, देखिए थ्री एक्स कुछ किया क्या मैंने, नहीं ना, थ्री एक्स को एज it is right कर दीजिए। फोर एक्स को मैं लेकर के आया हूँ ना, कहाँ से, आर एच एस से एल एच एस में, तो प्लस फोर एक्स है तो इस साइड आएगा तो माइनस फोर एक्स, ठीक है, इक्वल टू साइन है, equal to sign, minus sixteen है, माइनस सिक्सटीन, माइनस टू को मैंने कुछ नहीं किया तो माइनस टू को एज it is लिख दिया। Then देखिए माइनस ट्वेल्व है ना, इस साइड लेकर के आऊंगा तो क्या हो जाएगा, प्लस ट्वेल्व। ओके, समझ में आ रहा है। Then three x minus four x क्या हो जाएगा, minus x minus sixteen plus twelve minus four. Okay, then देखिए यहाँ पर फिर से बता रहा हूँ कि माइनस एक्स लिखा हुआ है, it means इसका मतलब होता है minus minus one into x. यदि एक्स है ना तो इसका मतलब भी होता है वन इंटू एक्स है, ठीक है ना। तो माइनस एक्स का मतलब है minus one into x, minus one, तो इसलिए मैंने क्या करूंगा, माइनस वन से डिवाइड करूंगा, क्योंकि मुझे माइनस वन हटाना है यहाँ से, तो डिवाइड करूंगा। देखिए पहले ये ऐसा था, माइनस से डिवाइड किया तो क्या आ गया, minus one minus one. Okay, then minus से माइनस साइन कट गया, माइनस से माइनस साइन कट गया, और कोई तो कट नहीं रहा है, तो x divided by one x होता है, फोर डिवाइडेड बाई वन क्या होता है, फोर होता है, तो एक्स इक्वल टू क्या आ गया, फोर आ गया। तो यही क्या हमारा रिक्वायर्ड सॉल्यूशन है। अब आप इसको भी आप चेक कर सकते हैं, जब तक जब तक क्वेश्चन में ये ना बोले ना कि चेक करना है तब तक चेक मत करिएगा। क्वेश्चन में बोल देगा ना कि also check the result, also check the result, तब आपको क्या करना है, चेक करना है, जो आंसर आएगा ना उसको चेक करना है। यदि क्वेश्चन में कुछ नहीं बोला है तो आप चेक मत करिएगा, आपके लिए बेनिफिट है ना, जितना कम सॉल्व करेंगे उतना ज़्यादा अच्छा रहेगा, ठीक है ना, उतना ज़्यादा गलती चांसेस क्या रहेंगे, कम रहेंगे, ठीक है। Then MCQ है, अब क्या है, एमसीक्यू है। एमसीक्यू का फर्स्ट क्वेश्चन है, question number six, the value of n in this equation is. तो एन का वैल्यू क्या होगा, तो एन का वैल्यू के लिए हमें एन को सॉल्व करना पड़ेगा, सॉल्व करना पड़ेगा ना, या फिर आप क्या कर सकते हैं, सॉल्व कर लीजिए, जैसे कि इन सभी को सॉल्व करते हैं, इसको सॉल्व करते हैं, किसी को भी सॉल्व करते हैं वैसे सॉल्व कर लीजिए, या सॉल्व करने का मन नहीं है तो यहाँ पर ऑप्शन दिया हुआ है तो आप ऑप्शन से टिक कर लीजिए। तो कैसे चेक करेंगे ऑप्शन से, तो क्या करेंगे हम लोग चेक करेंगे ना। तो सबसे पहले मैं क्या ले रहा हूँ, यहाँ पर बोल रहा हूँ ना कि ये एल एच एस है, क्या है ये एल एच एस, और ये क्या है? आर एच एस ठीक है ना? क्योंकि एल एच एस क्यों है ये? क्योंकि इक्वल टू के लेफ़्ट साइड में है, इसलिए L H S equal to के राइट साइड में है, इसलिए आर एच एस तो मैंने एल एच एस बोल दिया थ्री एन माइनस फाइव और आर एच एस बोल दिया माइनस ट्वेंटी वन अब चेक कर रहे हैं, देखिए, पहले A is equal to two रख करके चेक करते हैं कि L H S equal to R H S है या नहीं है। देखो एल एच एस क्या लिखा? थ्री एन माइनस फाइव ठीक है? Three n minus five a का वैल्यू क्या रखना है पहली बार में? टू रखना है। टू रखते हैं। N is equal to two put कर दिया। Then three two minus five कितना होता है? माइनस थ्री देन थ्री देखिए साइन इसके इसके बीच में क्या चीज़ मैंने बताया था ना पहले भी, फिर से बता रहा हूँ कि ब्रैकेट है ना तो ब्रैकेट मतलब कि थ्री मल्टीप्लाई माइनस थ्री ऐसा साइन है। ठीक है ना? देन थ्री थ्री जा नाइन नाइन हो गया और प्लस यहाँ पर है प्लस और माइनस प्लस माइनस माइनस तो क्या L H S minus nine R S S minus twenty one के इक्वल है क्या? नहीं, इसलिए हमारा ऑप्शन ए तो आंसर नहीं हो सकता। फिर बी क्या है ऑप्शन? माइनस टू है। तो अब इस बार ना एल एच एस लिखते हैं वैसे ही एल एच एस अब क्या करूँगा? एन इज इक्वल टू मैं माइनस टू पुट करूँगा, ठीक है? सॉरी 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 देन देखिए, यहाँ पर माइनस है तो minus five okay then three है तो three minus two minus five gives minus seven equal to three multiply minus seven. Multiply करेंगे ना इसका, देखिए तो थ्री सेवन जा twenty one plus minus minus. देखिए L H S R H S के इक्वल है क्या? तो चेक करिए, चेक करेंगे ना तो देखिए एल एच एस कितना सॉल्व करने पे आया माइनस ट्वेंटी वन और आर एच एस कितना है? माइनस ट्वेंटी दोनों क्या है? इक्वल है। तो हम बोल सकते हैं कि हमारा आंसर क्या है? बी है, ठीक है। बट हम सी भी देखते हैं और डी भी देखते हैं कि क्यों सी और डी नहीं हो सकता। तो L H S three n minus five है। इस बार मैं सी में क्या है? सेवन तो उसमें सेवन रखूँगा एन की value. Three seven minus five is equal to देखिए थ्री है तो three seven minus five two three into two six. क्या सिक्स माइनस ट्वेंटी वन के इक्वल है क्या? नहीं, इसलिए सी आंसर नहीं हो सकता। फिर D three n minus five equal to three minus seven रखना है इस बार। Three multiply minus seven minus five कितना होता है? Minus seven minus five minus seven minus five होता है minus twelve okay then three multiply twelve thirty six and plus minus minus okay then तो हम बोल सकते हैं ना कि हमारा आंसर क्या है? बी है, ठीक है? समझ में आ गया? और लास्ट क्वेश्चन है question seven the value of y in this equation y का वैल्यू क्या होगा? तो देखिए, जैसा इससे सॉल्व किए थे ना, वैसा इसे सॉल्व कर लेंगे। तो यहाँ पर ऐसा लिख लीजिएगा कि L H S is equal to क्या है? एल एच एस है three minus two two minus y ठीक है? एंड आर एच एस क्या है? आर एच एस है सेवन तो एल एच एस में ना सभी की वैल्यू पुट करिएगा। जिस भी वैल्यू को पुट करते समय आर एच एस सेवन आ जाए, वही वैल्यू वहाँ क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा। ठीक है? समझ में आ गया? यदि ये नहीं बनेगा ना तो आप मुझसे पूछिएगा तो मैं आपको क्या करूँगा, इसका सॉल्यूशन आपको प्रोवाइड करवा दूँगा, ठीक है? मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। नेक्स्ट वीडियो हमारा ना एक्सरसाइज 4.4 के कॉन्सेप्ट कॉन्सेप्ट का वीडियो रहेगा। It means basic का वीडियो रहेगा। उसमें हम सीखेंगे ना कि कैसे सॉल्व करेंगे बेसिक्स को मतलब एक्सरसाइज 4.4 में क्या क्या बेसिक यूज होगा, और फिर उसके बाद हम लोग एक्सरसाइज 4.4 का सॉल्यूशन करेंगे, ठीक है ना? मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye.